अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Betiyaan. अगली एपिसोड तो सबको रुला कर रख देगी। आखिर इस एपिसोड में ऐसा क्या होगा, आपसे डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। लाइक साहब जो कि अभी तक डिस्चार्ज नहीं हुए, फ़िज़ा उनके पास हॉस्पिटल जाती है तो आयज़ा से कहती है, तुम फ़ारूक मामू के साथ घर चली जाओ, मैं यहाँ पर रह लूँगी। आयज़ा जिसका ज़रा भी दिल नहीं कि वो घर जाए बाप को छोड़कर, लेकिन फ़िज़ा के इसरार करने पर आखिरकार वो घर चली ही जाती है। जैसे ही फ़ारूक मामू आयज़ा को लेकर घर आए तो पुप्पी तो उस पर बरस पड़ी। मेरे भाई की इस तबीयत की ज़िम्मेदार सिर्फ ये लड़की है, इसे अपनी रंग रलियाँ मनाने से फुर्सत नहीं मिलती, इसी के दुख में मेरा भाई कहीं मर ही ना जाए। वो आगे होकर आयज़ा का मुंह नोचने की कोशिश करती है, तभी फ़ारूक साहिब उसे पीछे कर देते हैं। दादी भी आयज़ा को खूब बातें सुनाती है और पुप्पी कहती है, फ़ारूक साहिब आप पीछे हट जाएं, ये हमारे घर का मामला है। ऐसे में फ़ारूक साहिब कहते, क्या जान लोगी बच्ची की, ये तुम्हारे घर का मामला नहीं, ये भाई साहब की इज़्ज़त का, उनकी ज़िंदगी का मामला है। उन्हें पता चल गया कि घर में इतना हंगामा है तो वो कभी भी ठीक होकर वापस नहीं आ सकेंगे, इसलिए नगमा तुम्हें अपने गुस्से पर काबू रखना होगा। दूसरी तरफ लाइक साहिब जो कि हॉस्पिटल में हैं, अचानक आंख खुली तो देखकर थोड़ी सी उम्मीद की किरण जागी कि फ़िज़ा अपने शौहर के साथ एक ही सोफ़े पर बैठी उनके पास है। ऐसे में वो सोचते हैं कि दानिश मेरी फ़िज़ा के साथ शायद ठीक हो गया है, इसलिए तो पूरी रात मेरी फ़िज़ा के साथ मेरे लिए यहाँ हॉस्पिटल में रुका। यहाँ पर थोड़ी सी उम्मीद की किरण जागी और यही उम्मीद की किरण अब लाइक साहिब को ठीक कर देगी। दूसरी तरफ फ़िज़ा जब घर आई तो आयज़ा चाहती है कि अब वो हॉस्पिटल में अपने बाप के पास चली जाए, लेकिन दादी बहुत ज़्यादा बातें सुनाती है, तुम्हें तो बाहर निकलने का मौका चाहिए, तुम तो चाहती हो बाहर जाओ, साथ से मिलो, रंग रलियाँ मनाओ, तुम्हें बाप की भला क्या फ़िक्र, तुम जैसी लड़कियां तो बाप को बिस्तरे मर्ग तक पहुंचा कर ही दम लेती हैं। आयज़ा दादी की यह बातें सुनकर बहुत ज़्यादा रोती है। कमरे में गई, रोते रोते साद को फ़ोन कर दिया, तुमसे मिलना चाहती हूँ। ये फ़ोन अब फ़िज़ा ने भी सुन लिया। आयज़ा बैग पकड़कर बाहर निकलती है। सामने पुफी से टकराव हो गया। किधर जा रही हो? अबू के पास हॉस्पिटल जा रही हूँ। क्या ज़रूरत है तुम्हें जाने की? हम मर गए हैं क्या? हम जाएंगे। हमारे भाई को और थोड़े दुख दिए हैं जो अपनी शक्ल दिखाकर मज़ीद दुख देना चाहती हो। आराम से बैठो घर में, मैं जा रही हूँ ना। पुफी ने तो आयज़ा को घर में बैठा दिया, लेकिन पुफो के निकलने के फ़ौरन बाद ही आयज़ा तैयार हुई और छुप छुपाते हुए घर से निकल पड़ी। अब फ़िज़ा जो आयज़ा की टो में थी, आयज़ा का पीछा करने लगी। आयज़ा दानिश से जाकर मिली, जाकर उसे बातें सुनाई। क्या चाहते हो तुम? मेरा बाप मरने के करीब है, तो मेरी जान लेना चाहते हो क्या? तुम्हारी तो मैं मर कर भी नहीं हो सकती, जितने दुख तुम मुझे दे रहे हो। मैं चाहती हूँ तुम मेरी ज़िंदगी से निकल जाओ। कौन सी मनहूस खड़ी थी कि तुम्हारे साथ रिश्ता कायम किया था मैंने। अब फ़िज़ा ये सारी बातें तो ना सुन सकी, लेकिन वो साद के साथ मुलाकात कर रही है, बस ये देख लिया। घर आई तो आयज़ा को थप्पड़ रसीद कर दिया।
आखिर चाहती क्या हो तुम? तुम साथ से फिर मिलने गई थी ना? मैंने खुद तुम्हें देखा है, मैंने तुम्हारा पीछा किया है, अब तुम झूठ नहीं बोल सकती आयसा। आयसा परेशान हो जाती है। फ़िज़ा, क्या तुम मेरी बातों का यकीन नहीं करोगी? नहीं करूँगी मैं तुम्हारी बातों का यकीन। मेरे बाप ने बहुत मुश्किलें सही, लेकिन कभी भी इस तरह से नहीं गिरा आयसा जिस तरह तुमने गिरा कर रख दिया उसे। मैंने पहली बार अपने बाप को बूढ़ा होते हुए देखा है तुम्हारी वजह से आयसा। फ़िज़ा तो चीख चीख कर बहन पर बरस पड़ी। फ़िज़ा का बाप के लिए ये दर्द हर किसी को रुला कर रख देगा। दूसरी तरफ बाप भी अब डिस्चार्ज होकर घर वापस आ गया। आया तो बहन जल्दी से पानी का गिलास ले आई। तभी बहन से कह दिया, आयज़ा के लिए कोई रिश्ता ढूंढो, मैं बहुत जल्द इसे इस घर से रुखसत करना चाहता हूँ। अब फूफी फिर से उस आदमी का रिश्ता दिखाएगी जो इससे उम्र में बहुत बड़ा है। आखिरकार फूफी भी इससे बदला लेना चाहती है। फूफी की तलाक हो गई, वो घर में बैठी है तो वो भी नहीं चाहती कि लाइक साहिब की बेटियां अच्छे घरों में लगे। फ्रेंड्स, आज का प्रोमो रिव्यू यहीं तक। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए अल्लाह हाफिज़।